चलिए आज बनाते हैं कोई आसान सी मिठाई ताकि घर में कोई तीज त्यौहार हो, कोई मेहमान आने वाला हो या फिर कभी आपको कुछ मीठा खाने का मन हो तो आप फटाफट से उसे बना के अपने परिवार के साथ उसका आनंद उठा सकें।
तो चलते हैं इसे बनाने के लिए।
मिठाई को बनाने के लिए यहाँ पे हम घी ले लेंगे, तो बहुत ज़्यादा घी का भी इस्तेमाल नहीं करना है, बस दो चम्मच घी में ये मिठाई बनके तैयार हो जाएगी। तीन चौथाई कप यहाँ पे आपको चीनी लेनी है। ध्यान रखिएगा कि सभी चीज़ों को एक ही बर्तन से नाप के डालिएगा, परफेक्ट मिठाई बन के तैयार होगी। एक कप यहाँ पे आपको मिल्क पाउडर लेना है। मिल्क पाउडर किसी भी किराना दुकान पे बहुत आसानी से मिल जाती है। और यहाँ पे अभी मैंने गैस ऑन नहीं किया है, सभी चीज़ों को पहले हम मिक्स कर लेंगे, उसके बाद गैस ऑन करेंगे। एक कप दूध लेना है, लेकिन दूध बिल्कुल भी गर्म नहीं होना चाहिए। दूध को उबाल के ठंडा कर लें, उसके बाद डालें। गर्म दूध में मिल्क पाउडर डालने पे गुलठियाँ पड़ जाती हैं, मिल्क पाउडर अच्छे से मिक्स नहीं हो पाता है, तो मिठाई भी हमारी अच्छी सॉफ्ट नहीं बन पाएगी। तो सभी चीज़ों को देखिए पहले यहाँ पे मैंने मिक्स कर लिया है और इसमें बिल्कुल भी गिलठियाँ नहीं हुई हैं। अब हम यहाँ पे गैस ऑन कर लेंगे और इसे लगातार चलाते हुए थोड़ी देर पकाएंगे। मिठाई वगैरह बनाते समय बस एक ही काम करना होता है कि लगातार चलाते हुए पकाना पड़ता है, नहीं तो बर्तन के तले से बहुत जल्दी मिठाई लगने लगती है। और वैसे भी अब फेस्टिवल आने वाले हैं, बाहर से क्यों मिठाई लाना है जब हम बहुत ही टेस्टी हेल्दी मिठाई घर में बना के तैयार कर सकते हैं मात्र दस पंद्रह मिनट में। थोड़ी ही देर में ये दूध जो है वो अच्छा गाढ़ा होने लगेगा। दूध को मीडियम आंच पे तीन चार मिनट पकाइए। दूध जब अच्छा गाढ़ा हो जाए उसके बाद आप यहाँ पे गैस का आंच धीमा करके नारियल का बुरादा डाल दीजिए। तो डेढ़ कप यहाँ पे आपको नारियल का बुरादा डालना है। अब हम इसे दो तीन मिनट और पका लेंगे जब तक कि ये अच्छा गाढ़ा ना हो जाए, मतलब मावे की तरह जब तक ये ना दिखने लगे और कढ़ाई ना छोड़ने लगे। तो ये देखिए मावे की तरह तो दिखने लगा है, लेकिन अभी ये थोड़ा सा पतला है। जब हम इसके लड्डू बांधेंगे ना तो ये बंध नहीं पाएंगे। हाँ, चाहें तो आप इसे किसी बर्तन में घी लगा के जमा देंगे तो इसके पीस पीस काट के इसकी बर्फ़ी भी बना सकते हैं। फ्लेवर के लिए यहाँ पे हम थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल देंगे। तीन चार इलायची लीजिए, उसका छिलका हटा के उसे कूट लेंगे तो दरदरा सा इलायची का पाउडर बन जाएगा। मिठाई में इसकी खुशबू बहुत अच्छी आती है। और अब देखिए मिश्रण यहाँ पे हमारा अच्छा गाढ़ा हो गया है। एक जगह जब हम इकट्ठा कर रहे हैं तो अच्छे से इकट्ठा हो जा रहा है। थोड़ा सा मिश्रण अगर हाथ में गोल करके देखेंगे ना तो अच्छे से ये गोल भी हो जाएगा। तो लड्डू के लिए बस इसी तरीके का हमें मिश्रण तैयार करना है। अब हम गैस बंद कर देंगे और कढ़ाई अभी काफ़ी गर्म है तो मिश्रण को अगर हम कढ़ाई में छोड़ देंगे तो मिश्रण कढ़ाई के तले से जलने लगेगा। तो फटाफट से आपको इसे एक दूसरे बर्तन में निकाल लेना है ठंडा होने के लिए। और जब मिश्रण पूरी तरीके से ठंडा हो जाए तब आप इसके लड्डू बांध लें। लड्डू का साइज आप अपने हिसाब से थोड़ा सा छोटा थोड़ा सा बड़ा रख सकते हैं। मैं यहाँ पे मीडियम साइज़ के लड्डू बना रही हूँ और ये देखिए कितने आसानी से ये लड्डू बन जा रहा है।
इसी प्रकार से एक एक करके आप सारे लड्डुओं को बना के तैयार कर लीजिए और त्योहारों की तो शान ही होती है मिठाई। आप बहुत ही स्वादिष्ट नारियल के लड्डू घर में बना के तैयार कर पाएंगे। तो ये लीजिए हमारे बहुत ही स्वादिष्ट नारियल के लड्डू बन के तैयार हैं। चाहे तो आप इसे ऐसे भी सर्व कर सकते हैं, लेकिन मैं इसके ऊपर थोड़ा सा गार्निशिंग कर देती हूँ ताकि ये बाज़ार वाला लुक दे। मैंने तो पिस्ता से इसकी गार्निशिंग की है, आप चाहें तो बादाम को बीच से काट के लगा सकते हैं, किशमिश लगा सकते हैं, काजू को बीच से काट के लगा सकते हैं। तो ये आपकी चॉइस है। रेसिपी पसंद आए तो फ्रेंड्स फैमिली में शेयर कीजिएगा। आप इसे फ्रिज में रख के पूरे एक हफ्ते तक आनंद उठा सकते हैं। ये मिठाई बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। उम्मीद करती हूँ कि रेसिपी पसंद आई हो। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।